ASSALAM O ALAIKUM. आज मैं लाई हूँ आपके लिए बहुत ही मज़ेदार से chicken nuggets, बहुत ही टेस्टी, यमी और डिलीशियस से और बहुत ही इजी से मेथड से तैयार हो जाएंगे। तो चले आए फिर देखते हैं कि हम मज़ेदार से chicken nuggets किस तरह बनाते हैं। Chicken nuggets तैयार करने के लिए हमें कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे, तो चले हम देखते हैं। अभी हमने ले ली है चिकन, यहाँ पर हमने चिकन की कटिंग कर ली है। इस तरह से आप इसकी मीडियम साइज़ में थोड़ी सी बोटियाँ कर लीजिएगा। इसके अलावा हमें यहाँ पर चाहिए होंगे ब्रेड्स। हम यहाँ पर वाइट ब्रेड यूज़ करेंगे, ब्राउन ब्रेड यूज़ नहीं करेंगे हम nuggets के लिए। हमें चाहिए एग और इसके अलावा हमें चाहिए यहाँ पर क्रम्स। हमने ये ब्रेड क्रम्स ले लिए हैं। और अब यहाँ पर हम सबसे पहले ब्रेड की जो है हम कटिंग करेंगे। इसके जो एजेस होते हैं ये किनारे, ये हम रिमूव कर देंगे। मैंने यहाँ पर वाइट ब्रेड यूज़ की है। आप भी जब भी chicken nuggets बनाएं तो वाइट ब्रेड यूज़ कीजिएगा, क्योंकि अगर हम ब्राउन ब्रेड यूज़ करेंगे तो हमारे chicken nuggets लुक वाइज बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगेंगे। अब हमने ब्रेड की एजेस को हमने रिमूव कर दिया है। अब यहाँ पर हम ब्रेड्स की कटिंग करेंगे। बस जिस तरह भी आप चाहें इसकी कटिंग कर सकते हैं। इस तरह हमने ब्रेड्स की कटिंग कर ली है। और अब सबसे पहले हम फूड प्रोसेसर में जो हमने ब्रेड की कटिंग की थी, ब्रेड सबसे पहले हम डालेंगे। तो हम ब्रेड की बिल्कुल पाउडर फॉर्म में कर देंगे, जिस तरह फ्रेश ब्रेड क्रम्स होते हैं इस तरह हम बना लेंगे। और अब इसमें हम एक एक कर कर चिकन की बोटियां जो हमने की थी फूड प्रोसेसर में हम डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा डालकर आप इसे चॉप कीजिएगा। और अब यहाँ पर हम डाल देंगे ginger garlic paste 1 tablespoon, white pepper भी डाल देंगे हम 1 टेबलस्पून।
नमक डालेंगे हम हस्बे जायका। अब मैं यहाँ पर डाल रही हूँ पेपरिका पाउडर। पेपरिका पाउडर थोड़ा सा स्मोकी फ्लेवर सा होता है। यहाँ पर मैंने यूज़ किया है वन टीस्पून पेपरिका पाउडर। सिरका डालेंगे हम वन टीस्पून। और अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ ऑरिगेनो। वन टीस्पून ऑरिगेनो डालेंगे। यहाँ पर आप कोई सी भी मिक्स हर्ब यूज़ कर सकते हैं। और अब सारे इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद हम इसे चॉप कर लेंगे। बस ये बेसिक से इंग्रेडिएंट्स हैं, बहुत ही सिंपल से, बहुत आपको ज़्यादा इसमें इंग्रेडिएंट्स या स्पाइसेस डालने की ज़रूरत नहीं है। अब इस तरह हमने ये देखिए फूड प्रोसेसर में पीस लिया है इसे अच्छी तरह। और यहाँ पर अब मैंने यहाँ पर शीट ले ली है, कोई सी भी आप शीट लेकर यहाँ पर कीमे जो पिसा है हमने यहाँ पर इसको सेट कर देंगे। आप चाहे तो इस तरह इसकी कटिंग भी कर सकते हैं। स्क्वायर शेप में यहाँ पर नाइफ़ की मदद से हमने इसकी कटिंग कर ली है। यहाँ पर आप किसी भी शेप में बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने इस तरह हाथों की मदद से ये शेप बना लिया है। किसी भी स्टाइल में, किसी भी शेप में जो आपको अच्छा लगता है आप chicken nuggets बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने कुछ डिफरेंट स्टाइल में कुछ Chicken Nuggets के अलग अलग शेप तैयार किए हैं। और ये यहाँ पर जो मैंने कटिंग की थी यहाँ पर स्क्वायर शेप में, इस तरह भी हम Chicken Nuggets बना सकते हैं। मैंने नाइफ़ से जो कटिंग की है स्क्वायर शेप में, एज़ कंपेयर टू जो मैंने अपने हाथ से बनाए हैं इस तरह के शेप, ये मुझे ज़्यादा अच्छे लगे हैं। आपको जो भी अच्छे लगते हैं आप बना सकते हैं। पर हमने ले लिए हैं वन एग और इसमें डाल देंगे हम one tablespoon milk. White pepper डालेंगे हाफ टी स्पून और सॉल्ट डालेंगे हस्बे जायका और अच्छी तरह इसे हम मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर सबसे पहले हम मैदे में इसको कोट करेंगे। अच्छी तरह हम इसे पहले मैदे में कोट कर लेंगे। अब यहाँ पर हमने एग का मिक्सचर जो बनाया था मिल्क के साथ, इसमें इसके साथ इसकी कोटिंग कर लेंगे।
और अब इसे हम ब्रेड क्रम्स में डालेंगे। अच्छी तरह हम इसे ब्रेड क्रम्स से भी अच्छी तरह कोट कर लेंगे हम। थ्री स्टेप्स होते हैं, पहले मैदा डालें और फिर एग मिक्सचर में डालें और फिर एंड में ब्रेड क्रम्स के साथ इसकी कोटिंग करेंगे। तो इस तरह हमने सारे chicken nuggets बना लिए हैं। अब यहाँ पर मैंने इसे ज़िप लॉक बैग में रख दिए हैं। आप चाहें तो किसी भी ज़िप लॉक बैग में या एयर टाइट कंटेनर में रख सकते हैं। ये तकरीबन आप एक से दो महीने आप इसे फ्रीज़ करके रख सकते हैं। और अब यहाँ पर मैंने फ्रीज़ किए हुए chicken nuggets को फ्राई करके आपको बताऊंगी। ऑयल गर्म करने के बाद इसे हम एक एक करके chicken nuggets डाल देंगे और फ्लेम हम बिल्कुल मीडियम में रखेंगे। हाई फ्लेम में हम chicken nuggets को फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि ये ऊपर से तो आपकी कुक हो जाएगी, पर अंदर से चिकन हमारी कुक नहीं होगी, कच्ची रह जाएगी। तो इसे हम हाई फ्लेम में फ्राई नहीं करेंगे, आप फ्लेम बिल्कुल मीडियम में रखिएगा। तो हम इसकी दोनों साइड्स अच्छी तरह फ्राई कर लेंगे। तरह हमारे गोल्डन से देखें nuggets फ्राई हो गए हैं। हमें बस इतने ही फ्राई करने हैं। तो अब तैयार हैं हमारे मज़ेदार से chicken nuggets. तो देखा आपने कितने इजी वे वे है मैंने आपको बताया। तो आप इसे टी टाइम Snacks में भी यूज़ कर सकते हैं और बच्चों को आप tiffinbox, lunch box में भी दे सकते हैं। अगर आपको मेरी chicken nuggets की रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और साथ ही साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।